नमस्कार, आप देख रहे हैं dtv Bharat और मैं हूं आपके साथ निर्भय किशोर। राजधानी Patna में शिक्षकों का एक बार फिर से प्रदर्शन होने वाला है। ये प्रदर्शन होने वाला है नियोजन में देरी के कारण। दरअसल जिस तरीके से नियोजन की बात चल रही थी, प्रक्रिया भी हुई, लेकिन अब जो शिक्षक हैं वो इसलिए नाराज हैं क्योंकि उन्हें अब तक नियुक्ति की प्रक्रिया से महज कुछ ही कदम दूरी पर रोक दिया गया है और ये प्रक्रिया जल्द खत्म नहीं हो रही है। इसको लेकर ये कहा जा रहा है कि 18 जनवरी से, यानी कि सोमवार से जो शिक्षक हैं वो राजधानी Patna में प्रदर्शन करेंगे, आंदोलन करेंगे और ये आंदोलन तब तक चलेगा जब तक कि उनकी मांगें पूरी नहीं की जाती हैं। इसके साथ साथ कहा यह भी जा रहा है कि ये जो शिक्षक जो होंगे वो बड़ी तादाद में आएंगे और गांधी मैदान से, ऐसी खबर है कि गांधी मैदान से ये आंदोलन की शुरुआत होगी और फिर वो dharna स्थल तक पहुंचेगी। इस पूरी खबर पर जानकारी के लिए हमारे साथ हैं पप्पू जी। पप्पू जी से हम जुड़ेंगे और फिर उनसे जानेंगे कि क्या कुछ dharna को लेकर के क्या तैयारी है। पप्पू जी भी शिक्षक हैं और इस नियोजन प्रक्रिया में शामिल हैं। क्या ये dharna को लेकर के क्या प्रक्रिया चल रही है?
सर देखिए, पिछले दो साल से शिक्षक नियोजन प्रक्रिया चल रही है और कुछ अन्य कारणों से कभी आ, कभी मुकदमा हो जा रहा है, कभी बिहार सरकार की, की गलत नीतियों के कारण हमारा शिक्षक नियोजन प्रक्रिया आधार में अटकी हुई थी। लेकिन हम लोगों ने इंटरवेन बन के सारा केस को डिस्पोज कराया। सरकार की आ, सरकार जो अपना वकील है वो सही समय पर भेजते नहीं थे। उसको लेके हम लोगों ने जितने भी हमारे जो एडवोकेट हैं उनको आ, क्या है कि हम लोगों ने खुद हायर किया, चंद माने कौड़ी कौड़ी जोड़ के जिसको बोल सकते हैं, एडवोकेट हायर किया और सारा मामला को डिस्पोजल कराया। सारा मामला डिस्पोजल होने के बाद अब सरकार जो है 10 तारीख तक सारा शेड्यूल जारी करने का, औपबंधिक मेगा सूची प्रकाशन करने का शेड्यूल जारी कर दी थी, लेकिन नियुक्ति पर तक शेड्यूल जारी नहीं की थी। तो 10 तारीख खत्म हो गया, सारा सारा अड़तीसों जिला का औपबंधिक मेगा सूची लगभग प्रकाशित हो गया है, शेड्यूल लगभग जारी हो गया है। अब आगे का जो प्रक्रिया है वो सरकार अनौपचारिक रूप से रोक दी है।
अच्छा, इसकी जानकारी कैसे हुई कि सरकार मतलब देर तो हो ही रहा है, लेकिन क्या आप लोगों ने कभी जानने की ऐसी कोशिश की कि आखिर में ये देर कहाँ से हो रहा है और क्यों हो रहा है?
हम लोग सर सचिवालय में निरंतर हम लोग वहाँ पे जाते रहते हैं और जब 10 तारीख क्रॉस कर गया तो हम लोग शेड्यूल जारी करने के मांग करना शुरू किए। तो वहाँ जो पदाधिकारी हैं, प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं और माननीय डॉक्टर रंजीत सर हैं, उन्होंने साफ साफ स्पष्ट रूप से कहा कि शिक्षक नियोजन प्रक्रिया है जो सरकार द्वारा रोका गया है, सरकार बाधित की है, शेड्यूल जारी नहीं किया जा सकता जब तक अगला आगे से सरकार की तरफ से आदेश नहीं आता है। तो भाई आप दो साल से शिक्षक नियोजन प्रक्रिया चला रहे थे, बाधा आ रही थी, तमाम प्रक्रिया हो रही थी, अब क्या समस्या हो गई? अब तो सारा केस डिस्पोजल हो गया, अब तो तुरंत डेढ़ महीना में नियुक्ति पत्र देना चाहिए था, फाइनल जो है सब कुछ करना चाहिए था। लेकिन सर सरकार को पहले से ही मंशा नहीं थी कि ये बहाली बहुत मुश्किल से हमारे शिक्षक साथी।
अच्छा चलिए, मनसा की बात करेंगे सरकार को लेकर के, लेकिन अब शिक्षकों की जो आगे आंदोलन की जो बात की जा रही है कि आखिर में आंदोलन शिक्षक जो है वो किस तरीके से करेंगे और क्या आपकी रणनीति क्या है, यानी कि शिक्षकों की जो रणनीति है जिसको आप लीड कर रहे हैं, तो क्या उसकी रणनीति क्या होगी?
देखिए सर, अब हम शिक्षकों के पास कोई अब विकल्प नहीं बच रहा है। हम शिक्षक तो भाई स्कूल में पढ़ाना चाहते हैं, बच्चों को जीवन को संवारना चाहते हैं, लेकिन ये जो सरकार है वो हमें करने नहीं दे रही है। हम लोगों ने सर घूम घूम के पूरे बिहार के अड़तीसों जिला में 8,400 नियोजन इकाई में आवेदन किया। बहुत उम्मीद से किया कि सरकारी सरकारी व्यवस्था में हम लोग जुड़ेंगे और आज प्राइवेट में पढ़ा रहे हैं, गवर्नमेंट स्कूल में जुड़ेंगे। गवर्नमेंट स्कूल में जुड़ते ही वहाँ के बच्चों को जो है कायाकल्प हम लोग पलटेंगे। जैसे प्राइवेट में लोग हम प्राइवेट में अपने बच्चों को
मतलब मूल रूप से कहें तो शिक्षकों का जो काम होता है कि एक नई पीढ़ी को, एक नए जनरेशन को तैयार करेंगे और पूरी तन्मयता के साथ। शिक्षकों की क्या रणनीति होगी? आप कल से जो प्रदर्शन शुरू होगा, जो आंदोलन आप लोग करेंगे, उस आंदोलन की रूपरेखा क्या होगी?
अब हार पार के सर हम लोग आंदोलन कर रहे हैं। पटना गर्दनी बाग में हम लोगों का आंदोलन, धरना स्थल पे हम लोग आंदोलन करेंगे, आमरण अनशन करेंगे और लगातार करते रहेंगे जब तक सरकार हमारी मांग को मान नहीं लेती है। सर अब हमारे पास कोई विकल्प नहीं है, लोग परेशान हैं, निराश हैं, हताश हैं, सड़कों पे हैं, आत्महत्या करने के लिए तैयार हैं। ये परिस्थिति आ गई इस बिहार में। दो साल से हम लोग इंतजार कर रहे हैं कि बहाली कंप्लीट होगी, बहाली कंप्लीट नहीं हो रही है। सरकार कही थी, बीजेपी सरकार कही थी कि उन्नीस लाख नौकरी देंगे। अरे भाई जो चौरानवे हज़ार जो बहाली चली उसको तो आप पूरा ही नहीं कर रहे हैं, आप उन्नीस लाख की नौकरी की बात करते हैं। अरे तो कैसे जीवन चलेगा हम लोगों का? ये रवैया रहा तो इस बिहार में कैसे हम लोग खुशहाल रह पाएंगे? आप हम लोग दस हज़ार पाँच हज़ार में प्राइवेट में पढ़ा रहे हैं, हमारा सारा जो एनसीटी ने जो गाइडलाइन निर्धारित किया है वो सारा शैक्षिक योग्यता हम लोग हम लोगों में है। आप टीटी हम लोग क्वालिफाइड हैं, सीटेट क्वालिफाइड हैं, वेल क्वालिफाइड है। आदमी प्राइवेट में पढ़ा रहा है, दस साल का किसी के पास, पाँच साल का किसी के पास, चार साल का अनुभव है, उसके बाद भी आप हमें नहीं ले रहे हैं, उसके बाद डिले पे डिले कर कर रहे हैं। और आप कह रहे हैं कि जो शिक्षक जो नियोजन हुआ उसमें धांधली हुआ है, इसके वजह से जो बहाली प्रक्रिया आधार में आप लटका दिए हैं, रोक दिए हैं। तो ये तो ये तो भाई गलत बात है ना।
पप्पू जी ठीक है, वो सरकार की अपनी प्रक्रिया है, सरकार ने विलंब किया है और अधर की अगर बात वो करते हैं तो जांच का विषय उनका है और वो जांच इसमें करेंगे। लेकिन आप जिस तरीके से आप लोग प्रदर्शन करेंगे, आंदोलन करने वाले हैं, ये खबर थी कि ये गांधी मैदान से शुरू होगा। क्या आप लोगों ने सारी प्रक्रियाएं जो परमिशन होने की होती है कि अपने अधिकारियों से या फिर आपके आंदोलन में किसी तरीके का व्यवधान ना हो, ये सारी जानकारी आपने अधिकारियों को दे दी है, परमिशन आपको मिला हुआ है?
बिल्कुल, हमारे जितने भी साथी हैं अप्रूवल उन्होंने लिया है और गर्दनी बाग में हम लोग अब आंदोलन करने का अप्रूवल मिला है और इसको हम लोग व्यापक रूप से करेंगे भी। और अप्रूवल नहीं भी मिलता सर, फिर भी हम लोग आंदोलन करते हैं, हमारे पास कोई रास्ता नहीं था। खैर सरकार ने जो जो पदाधिकारी है, जो जहाँ से अप्रूवल लिया जाता है वहाँ से हमें अप्रूवल मिला है कि आप आंदोलन कर सकते हैं। और एक शिक्षक, एक आप आप सोचिए ना सर कि एक नागरिक के साथ अत्याचार हो रहा हो, उसको आधार में उसकी बहाली को रोक दी गई हो, सारा शैक्षिक योग्यता रहते भर में दो साल से हम लोग इंतजार कर रहे हैं, हमारे पास रास्ता क्या बचता है बताइए? हमारे पास कोई विकल्प नहीं है, हमें तो भाई सरकार का दरवाज़ा ढकढकाना है।
अच्छा, आपसे आपसे आखिरी सवाल ये जानना चाहूँगा कि कि इससे पहले एक जो केस चल रहा था, डीएलएड वाला जो मामला चल रहा था, उसके फैसले के दौरान सरकार ने खुद कहा था कि जल्द से जल्द नियोजन की प्रक्रिया में जो डीएलएड के जो पास जो बच्चे हैं उनको नियोजन की प्रक्रिया में शामिल किया जाए। कोर्ट ने ऐसा कहा था कि जल्द से जल्द इस प्रक्रिया को खत्म करें।
कोर्ट ने यूज किया था फोर्थ बीत। फोर्थ बीत का मतलब होता है कि जल्द से जल्द इमरजेंसी रूप में शिक्षक नियोजन प्रक्रिया को पूरा कराया जाए। अब फोर्थ बीत कहने के बाद भी जो सरकार है, अरे सर ये तो सरकार ऐसी सरकार की पटना हाईकोर्ट की नहीं सुनती है। जब कोर्ट ने निर्देशित कर दिया और डेढ़ महीना के अंदर, दो महीना के अंदर कोर्ट ने कह दिया कि फोर्थ बीत के अंदर इन लोगों को काउंसलिंग का डेट निकाल के नियुक्ति पत्र दे दिया जाए, सरकार बहाली को रोक लगा दी है। अभी बताइए सर, तो ऐसे तानाशाह सरकार नहीं चलेगी।
इस इस तरीके की ए, सरकार की वो अपनी रवैये हैं, हालांकि हम उस पर बात नहीं करेंगे क्योंकि अभी फ़िलहाल हम शिक्षकों के मुद्दे से बात करते हैं। पप्पू जी, आपका डीटीवी के साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि शिक्षकों को लेकर के नियोजन की प्रक्रिया जो है वो चल रही है, हालांकि नियोजन की प्रक्रिया के कई ऐसे स्टेप थे वो आगे बढ़े हैं, इसके साथ साथ सूची भी जारी हो गई है, लेकिन अब पदस्थापन की जो प्रक्रिया होती है बस उससे कुछ कदम की दूरी पर है, लेकिन सरकार ने इसको रोक दिया है। हालांकि सरकार ने किस कारण से रोका है उसको लेकर के बहुत सारी बातें सामने आ रही है, लेकिन इस बातों को भी हम पूरी तरीके से, जो भी चाहे वो शिक्षकों की बात हो या फिर सरकार की बात हो, हमने हर वक्त पूरी स्थिति को बताया है। डीएल शिक्षक का जब मामला था तब भी हमने पूरी स्थिति को बताया और एक बार फिर से ये शिक्षक अब आंदोलनरत हैं तो उनके साथ उनके मुद्दे को भी हम देखेंगे और इसके साथ साथ शिक्षक और सरकार के बीच की जो बातें होंगी वो भी हम आपके सामने लेकर के आएंगे। लेकिन फिलहाल ये कहा जा रहा है कि सोमवार यानी कि 18 जनवरी से जो शिक्षक हैं वो सरकार के खिलाफ आंदोलन करने वाले हैं, प्रदर्शन करने वाले हैं। ये आंदोलन Patna में होगा और इसके लिए पूरे प्रदेश से भारी संख्या में जो है वो शिक्षक पहुंच रहे हैं। लेकिन इन तमाम खबरों को जो भी अपडेट होगा वो आपके सामने dtvbharat जरूर लेकर के आएगा, इसलिए dtvbharat का साथ दें। अगर अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करें, क्योंकि अब तक हमने सारी खबरों को आपको दिखाया है। फिर एक बार आया हूं और आपके साथ रहूंगा, आपकी उन पूरी खबरों को दिखाऊंगा, इसलिए बने रहे dtvbharat के साथ। नमस्कार।